याश्री स्वयं सुकृतिनां भवनेश्वलक्ष्मी पापात्मनां कृतिदियां हृदेश्व बुद्धी श्रद्धासतां कुलजनां ब्रववस्यलज्या तांत्वां नताश्म परिपालय देवेश्वं शारदी नवरात्र दुरगास्टमी की आप सभी को अनेक औनेक और कोटी शह शुब कामना है माशक्ति का ये महापर्व हम सभी के जीवन में नवचेतनाओं को जागरत करने वाला हो सुख सम्रुद्धी और साथी साथ में सामंजस्य का वास होता चला जाए माँ हमारे हरदे को द्रवित करके लगातार सम्वेद नाओं की स्थरा कांक्शी स्तियां मन के भीतर एक उजास के रूप में प्रभाहित करके रहे एक ऐसा आवरन एक ऐसा आभा मंडल हम सभी के आसपास रहे जो कहीं न कहीं प्रसन्नता और मन के भीतर की जो एक सुख पूंट स्तियां होती है उनको अपने औरा में भी रिफलेक्ट करने वाला हो ये हम सभी की कामनाई हमीशा रहती है और मासे हम यही आशीश इस शक्ति पर्व में मांगते चले जाएं यही कामनाओं के साथ में जीवन को आगे बढ़ाते चले जाएं रविवार है 6 अक्टूबर 2019 का देनेक राशी फल लेकर मैं आप सभी के समक्ष यहां हाजर हूँ उपस्तित हूँ आश्वन मास चल रहा है शुक्ल पक्ष है सूर्य देव 18 अंच की विवस्ताओं के साथ कन्या राशी में ही गतिमान है पूर्वा शाढ़ा नक्षत्र की प रात को 9 बच कर 35 मिनट के समय के बाद से मकरस्त हो जाएंगे यह एक स्थती है जहां पर शनीदेव के साथ में विराज़त थे उस पोजीशन से अलग मकरस्त हो जाएंगे तो यहां सरवपर्थम शुरुवात मेश राशी के साथ मैं इस दिन भी आपके भाग्ये का जो भी कामकाज उस इस्तर के ऊपर पहुंच चुके हैं जहां सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूशन की आवशक्ता है आप एक्स्ट्र एफ़र्ट्स किस तरफ जरूर जाने का प्रयास कीजिएगा कमफर्ट जोन जो संड़े की दिन चाहिए होता है वो बना रहेगा आपके पीट की दर्शन के लिए जाते हैं या फिर जो भी आसपास सिद्ध पीट है जहां पर उर्जा पूरे तरीके से प्रभाहित होती है आप वहां जाएं दुरगा शप्तशती का अगर आप श्रवन करते हैं तो और बहतर परिणाम आपके सामने आ सकते हैं जो भी संदेह के ग कर रही थी आज वो out of the box होती चली जाएंगी आपके लिए नौकरी पेशा इस तरके उपर जो भी लोग इस रविवार के दिन भी अपनी विवस्ताओं के साथ में जूंचते चले जाते हैं ये आप ध्यान रखिएगा कि आज के दिन किया गया काम का आज आपको एक नए ल जातकों के लिए एक आगरता बनी रहेगी और जो एक सयोग मिलना चाहिए सहपाठियों के द्वारा आसपास के बातावरं के द्वारा वो पूरे तरीके से बना रहेगा आपके लिए मन के सपंदन सकारात्मख हैं पुरजोर तरीके से चर्चा वर्षव राशी के सरव पर्थम यहाँ आप एक पूरिशन पाएंगे कि कुछ hidden problems सुभह के अमत्राल से ही सामने आ सकती है कुटुम भी जनों के विद्रोह का सामना करना पड़ सकता है जिससे दिराशाओं का दौर थोड़ा सा बढ़ सकता है आपके लिए कम्यूनिकेशन में कोई भी gap रिष्टदारों के साथ में घर परिवार के नियर बंस के साथ में मित्रों के साथ में बिलकुल भी निकल कर नहीं आएं किसी भी नए commitment को छुटी के इस दिन करने से आपको बचना चाहिए जो अवकाश का दिन है कोई भी commitment करने की तरफ आप जाने से बचें वैसे भी इतने अधिक व्यापारिक स्तर पे और नौकरी पेशा स्तर पे इस अवकाश के दिन commitment करने की आवशकता है रहती भी नहीं है किन्तो informal approach में भी इसी position से बचना चाहिए पराकरम धोका दे सकता है खुदगिक शमताओं का व्यर्थ आंकलन परेशानी पैदा कर सकता है व्यापार और नौकरी पेशा positions के साथ में ग्रहस्त जीवन में जो एक इस्तर वरद्धी वाला आपके लिए रहना चाहिए उसमें थोड़ी सी कमी पेशी देखी जा सकती है संतान के उपर जितना अधिक ध्याम देंगे उतना ही आगे आने वाली छोटी बोटी परिशानियों से बच्चते चले जाएंगे आप यात्राएं अगर करनी रहे तो समय के शुद्धिकरण के साथ में आपको जरूर बढ़ना चाहिए और अगर यात्रा प्रवास ताला जा सके तब और अधिक बहतर इस दिवस में कहा जा सकता है आपके लिए किसी भी स्पोर्ट के साथ में अगर आपका जुडाव है तो चोटिल होने की संभाव नाओ आदी से जितना व्रशब राशे के महनुभाव बच कर चलेंगे उतना ही बहतर रहेगा मन उचाट जिस दिन भी रहे तो उस दिन किसी भी इस्ट प्रवल मंदिर की ओर जाएं आज वैसे भी माशक्ती का परवचल रहा है तो किसी भी देवी मंदिर में जाएं कुछ समय आप वहाँ बिताएं उस प्रांगण में बिताएं वहाँ पर फिर से उर्जा का प्रवाह बिनता है व्यक्ति सकारात्मक्ता के तरफ जाना जरूर शुरू कर देता है चर्चा मितुन राशी की व्यापारिक गतिविधियां बहुत अलग तरीके से निकल कर सामने आ सकती है आप गए तो थे सिर्फ इनिशेटिव लेने के लिए किन्तु पूरे ही प्रोसेस को एक्जिक्यूट करके आ गए लग नहीं रहा था कि हम उस व्यक्ति के सामने डॉमिनेट करके इस्ततियों को रखने वाले होंगे किन्तु जीत हासिल हुई हम एक नए इस्तर की और बढ़ने वाले हो गए खुद को एक नया लेवल देते हुए आप पाएंगे जो भी आपका हुनर है आज वो इस्थान पाने वाला रहेगा टिंबर उद्योग के साथ में जुड़ाव है आपका वहीं पे अगर कोई भी मैनुफेक्चरिंग संबंधी कामकाच के साथ में भी अगर आप जुड़कर चल रहे हैं ये दिन निश्चित तोर के उपर फाइदे की पोजिशन्स को बनाता हुआ दिखाई देता है आपके लिए उस इस्तर पर भी बढ़ने का कारे आपको जरूर करना चाहिए ग्रहस्त जीवन का सामन जस्य और उनके साथ में चल रहा काम दिन दूनी और रात चौगनी प्रगती करने वाला रहेगा सेक्षनिक गतेविधियों के साथ में अगर आपका जुड़ाव है उस इस्टिट्यूट में कोई भी नया इनिशेटिव आप लेना चाहते हैं या फिर अभी खुद भी एजुकेशन के उस फॉर्मेटिव अप्रोच के साथ में जुड़े वो हैं जहां आप समझने का कारे कर रहे हैं अगर जो है विध्यारती इस तर के साथ अगर आप गमन करने का काम कर रहे हैं बुद्ध बरदान राशी के महनुभावों के लिए ये दिन एक नई एकसेप्टिबिलिटी को बनाता हुआ देखा जा सकता है जो टेक्स्टाइल इंडस्ट्री संबंधी कामकाज होता है इस नवरात्रों के समय अंतराल के भीतर आपको एक इगनीशन मिल चुका है और यहां से और ज़्यादा तेजी के साथ आप बढ़ने का करेंगे जर्चा करक राशे के यहां पर रोग की संभावनाव से इंकार नहीं किया जा सकता यात्रा प्रवास रोग के साथ में थोड़ा सा आपको परिशान कर सकता है अपनी इटिंग हैबिट्स के उपर बहुत ज़्यादा नियंतरन रखके चलिएगा डिसिप्लिन की दरकार इस रविवार में है इस रविवार को अगर आप शामदार बनाना चाहते हैं यादगार बनाना चाहते हैं मन में थोड़ी सी उचाट करने वाली स्तियां जरूर रहेंगी किन्तु कर्म परदानक पोजिशन्स भी बनी हुई है और वहीं पे चंद्रम भी आप बली ही चंद्रमा की नेगेटिव पोजिशन हो बहतर बना सकते हैं यह आप ध्यान रखिएगा थोड़ा सा कर्म के उपर और प्लैनिंग के साथ में जाने की कोशिश आपको करनी चाहिए एविएशन इंडिस्ट्री के साथ में अगर आपका जुडाव है सर्विस इंडिस्ट्री के साथ में जुडाव है नया स्टार्ट अप आपने शुरू किया ही है वहाँ पर संगर्ष बहुत जादा है तो यह दिन आज भी संगर्ष लेकर आएगा लेकिन यह संगर्ष संगहर्ष भी लेकर आ रहा है आपके लिए यह बहुत अच्छे से समझ कर चलन नहीं है लेकिन जो भी प्लैनिंग अगले हफते के हमको करनी है पेपर बर कम को करना है इस दिन आप उस और जरूर समय लगाने वाले हों वेदेश संबंधी कतेविधियों के साथ मगर आप जुड़ेवों है नेटिव से आप दूर रह रहे हैं वहाँ पर सफलता की उम्मी लाइफ के साथ में है और शारीशुदा जिंदगी के पहले जो रिलीशन्स होते हैं उसमें आप कहीं भी चल रहे हैं तो ये आप समझ के चलने की कोशिश कीजिएगा कि ये समय थोड़ी से डिमांडिंग के अप्रोच को सामने लेकर आ सकता है चर्चा सिंग राशी के सरव व्यापारिक और नौकरी पेशा द्रिस्टिकॉण के लिहाज से इस दिन आपको भी विशेश तोर के उपर सूर्य उपासना करने के साथ ही सुबह सुबह के समय ही मां के दर्शन करने के लिए जरूर जाना चाहिए तो और ज़्यादा आपकी उर्जा में वर्दी होती देखी जा सकती है वहीं आप देखे हैं कि जिन भी मैलाओं ने कंसीव कर रखा है इस दिन आप यात्राओं को गर आप टालते हैं तो थोड़ा सा खुद के लिए बहतर पोजिशन को पाएंगे बहुत ज़्यादा एक्जरशन के साथ में जाने की कोशिश आपको नहीं करनी चाहिए आटो मॉबाइल इंडिस्ट्री के साथ में जुड़ाव है ये दिन आपके लिए तेजी भरा कहा जा सकता है वहीं पे किसी भी चमक दमक के शुक्र संबंधित कामकाज के साथ में जुड़ाव आपका है नए सौदे निकल कर आ सकते हैं उनकी स्वेकारिक्ता के साथ में आपका जुड़ाव है नए आफर सामने आ सकते हैं जो कहीं कहीं आपको नई अपरोच देने वाले होंगे फाइनेंशिल और साथी साथ में सामजिक स्तर के ऊपर एक आपको फाइदा मिलना चाहिए वो एक बड़ाव जरूर दिखाई देता है ग्रहस्त जीवन की जो डिमांड्स रहती है उनको फुल्फिल करने के अंदर बहुत जादा खुद की ओरजा को खर्च करने से मानसिक और आर्थिक दोनों ही ओरजाओं को खर्च करने से आपको बचना चाहिए कला के क्शित्र विशेश के साथ में ये दिन शांदार आपके लिए कहा जा सकता ह जो नई opportunities बनी थी जिस एक platform की आपको requirement थी उस platform की requirement के साथी साथ में next step की तरवी बढ़ने वाले आप हो सकते हैं ये आयाद रखकर आप चलिएगा चर्चा कन्या राशी की ढईया का अंदे मंत्राल और साथी साथ में चंद्रमा कहीं न कहीं थोड़ी सी approach के अंदर एक negativity लिये वे हैं जो पिछली दिन मन को उचाट करने वाली और मानसिक अस्थरता वाली अग्यात भेवाली स्ततियां बनी हुई थी मुक्ती उससे संभव आज भी नहीं है कर्म कहां किया जाए और कर्म किस तरह किया जाए किस शेत्रविशेश में किया जाए उर्जा कहां लेकर जाई जाए जैसे रिजल्ट सा सकें कन्या राशी वाले वाहनुबावों को ये सोच विचार करके चलना चाएए परबंधन के किसी भी कामकाच के करने से आपको बचना चाहिए किसी भी नए व्यक्ति को अपने साथ में जूड़ना चाहते हैं even if it is in the terms of your business position, business partnership position or you can say it is all about the workmanship which is associated with your business, ऐसी किसी भी position की तरफ आप जाना चाहते हैं, थोड़ा सा आपको बच कर चलने की कोशिश करनी चाहिए, ऐसे किसी भी व्यक्ति करने के लिए नहीं जाएं, चंदरमाब जनताकिस्तान के साथ में संबंद रख रहे हैं, किन्तु थोड़ा सा ये कल्कूलेटिव एप्रोच के मदर आपको पीछे लेकर आ जाते हैं, संदेह की स्तियों में जब विक्ति खड़ा हो तो उसे वही पे स्थर रहना चाहिए, उ नहां से उसे इसपस्ट ताकी जलक मिल सके, ये ध्यान रखा जाना आवशक है, बहुत सुबह सुबह अगर यातरा शुरू करते हैं, तो अंधेरा उस समय सबसे अधिक होता है, और उसके बाद में उजास आना शुरू होती है, वहीं से धरा के उपर एक रोशनी, जो है उर प्राकरम की स्थियां बहतरी से बनी हुई है आपके लिए, पर्मोशन जैसी कोई भी पूरिशन अनावचारिक तौर पे आपके सामने आसकती है, अनावचारिक तौर पे इसका आशा ये है कि आपके संबंद कॉर्परेट कल्चर में सरकारी तम्तर के अंदर बहुत अधिक स्तर के उपर बने हुए हैं तो वहां से आपको वो सूचना पहले से ही प्राप्त होने का कारिय हो सकता है भाग्यकी आवशक्ता व्यापार में जहां पर भी है वहां पर भाग्यके द्रस्टिकॉंड से एक पॉजिटिव एप्रोच आपके लिए दिखाई देती है रातरी बंदी गतिविधियों के साथ में चल रहा हो जहां पर एक स्तर के उपर पॉजिशन बस अठकी हुई है वो क्लैरिटी के तरफ जाने का कार्य कर सकती है लेदर इंडिस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडिस्ट्री, रियल एस्टेट की पॉजिशन के साथ में चलते हुई रहेगी, ससुराल पक्ष के साथ में मिलकर किसी भी कामकाच को कर रहे हैं, वहां से आपके लिए एक साहयता और साहती साथ में सामंजस्ट्री की पॉजिशन दिखाई देती है, मित्रों के साथ में भी कामकाच को आगे बढ़ा रहे हैं, यह दिवस ठीक कहा जा सकता है आप वहां पर भी एक खट-कटाहट आपको मिलने की स्ततिया दिखाई देती है, उस हलचल को समझेगा और ऐसे वेक्ति के साथ में कोई भी संबन्द स्तापित होता है तो उस बात को चेड़ने की कोशिश जरूर आप कीजिएगा, यह ध्यान रखें चर्चा ब्रश्चे कराशी की, यहाँ पर धना गमन की स्ततियां बनी हुई है, धन आएगा भी तो गमन के रास्ते भी निकालेगा, खर्चे भी बहुत ज़ादा बनी रहेंगे, किन्तु उन खर्चों की परिवाशाओं की अगर बात की जाए, तो खर्चे कहीं न कहीं व्य लियंतरन रखना, खुद को कहीं न कहीं पीछे रखने की स्ततियों के साथ में होगा, आज भाशाई स्तर के उपर, जहां पर भी विद्रो की आवशकता है, आपको लगता है कि मैं यह बात यहां बोलूँगा, तो उसका भी भला करूँगा, खुद का भी भला करूँगा, और लियात्राओं में लाब के साथ ही साथ में आनंद, दोनों ही पोजिशन्स चिपी वी है, इस इस्तर के उपर भी फाइदा है, ग्रहस्त जीवन के स्ततियां सामानी तोर के उपर चलने का कार्य आपके लिए कर रही हैं, किसी भी रिलेशन के साथ में अगर आप चल रहे ह तो वो रिलेशन आज आपको एवाल्व करने वाला रहेगा, वो रिलेशन आपको नई खुश खबरियां भी देने वाला रहेगा, इस इस्तर के उपर भी ये टाइम एक पॉजिटिव फ्रेम में है, कला के क्शित्र विशेश के साथ में वरश्चिक राशी के मानुभाव जुड़ेवों हैं, तो वहाँ पर आपको फाइनेंशल लेवल पर कोई भी दोका नहीं मिले, किसी भी सौदे के तरफ जा रहे हैं, तो वो ध्यान रखकर चलिएगा, चर्चा धनुराशी की, यहां आज पूरे दिन आपके लिए आत्म विश्वास का अतिरेक बना हुआ है किन्तु रातरी समय के अंदर उस टाइम फ्रेम के बाद जब चंदर्मा परिबर्तित हो जाएंगे, अति आत्म विश्वास में वो आत्म विश्वास नहीं बदले, कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस के अंदर जाकर कई बार सारी ही इस्ततियों को उलट करने का काम करत हैं, तो ये दिन बहतरी की उमीदों के साथ में आ रहा है, अपने कामकाजी जिवन को ज़्यादा से ज़्यादा आप समय दीजिएगा, इलेक्ट्रोनिक एक्यूप्मेंट के साथ में अगर आपका जुडाव है, कंस्ट्रक्शन संबंधिक अतिविधियों के साथ में अगर चाहिए और उसी और मुनाफिक की और भी जरूर जाना चाहिए, ग्रहस्त का सपोर्ट बना रहेगा, भाईयों में तो रिश्यदारों के साथ में संबंधों में प्रगाड़ता है, इस दिन जो है अपने कामकाज को पूर्ण करके आप कहीं भी घूम दे फिरने के लिए जा चाहते हैं, थोड़ा सा खुद को कमफर्ट जोन में लेकर आना चाहते हैं, जरूर जाने की कोशिश आपको करनी चाहिए, टेक्स्टाइल इंडस्ट्री और उसे जुड़ा हुआ जो भी कामकाज है, बले ही उसमें मेनिफेक्ट्रिंग हो गई या इंपोर्ट कर रही थी, आज भी थोड़ा बहुत परिशान कर सकती है, डाइग्नोस किसी भी प्रब्लम को करवाने के लिए जाना है, ऐसा दिवस को आप उस लेहाजा चुनने का कारे कर सकते हैं, यह आप ध्यान रखिएगा, किसी भी व्यक्ति से अनौपचारिक तोर के उपर रिण द होती है, या फिर नीज से लेकर टोस तक कि जो पूरिशन्स में कई बार दर्द रहता है, वो भी थोड़ा सा परिशानी का सब्ब, मकर राशी वाले महान भावों के लिए बन सकता है, रिलेशन डिमांडिंग रहेंगे, बजटरी पूरिशन्स को बिगाड़ने का काम आपक हैं, जो गैप आया है, उसको एक बार समझ के चलते हैं, तो जादा बहतर ही मकर राशी के महान भावों के लिए यहां पर देखी जा सकती है, एक स्तर पे सलून इंडिस्ट्री के साथ में जोड़ी हुई पूजिशन्स की बात, शुक्र संबंधी, किसी और कामकाज़गी मे बात करूँ, तो आपके लिए खर्चे, इन्वेस्ट्मेंट की श्रिणी में कहे जा सकते हैं, तो उस लहाजा बढ़ते चले जाना चाहिए, आपको ब्रहमक स्तियां लगातार मनी हुई है, उस ब्रहम में और इसपस्ट ताम में आपको अंतर करने में बहुत जारा जोड़ लगाना पड़ेगा, एकागरता की आवशक्ता रहेंगी, उस पीक के कॉंसेंट्रेशन लेवल को अचीव करने की कोशिश जरूर आपको करनी चाहिए, ये विध्यान रखें, अब चर्चा कुम राशे के, लाब की स्तियों का जो इंतजार आपके लिए था, आकस्मिक आप आगे बढ़ने का कारे कर सकते हैं, कोई भी डील फाइनलाइस करने वाले हैं, किसी भी मीटिंग को आपने रख रखा है, आपका बिजनस एक चोटे से स्तर के उपर चल रहा है, आपने अपने ही सारे मानुभावों को बलाया, उनसे एक मीटिंग की, ब्रेंस्टॉर्म की, सुतंतरता के साथ में उनके आइडिया सुने, वो आइडिया आपके बिजनस को नेक्स्ट लेवल की तरफ लेकर जाने का कारे कर सकते हैं, देखिए, लाब का आशाय सरफ ये नहीं है, कि आपको धनलाब हुआ और आपने रखाता प्रगति की, इस दिन जो आइडिया आ किसित किया गया हुनर, प्रोफिटेबल एप्रोच की तरफ लेकर आ सकता है, आपको धार्मिक यात्राओं के साथ में अगर जुडते हैं, नवस्पंदन को मैसूस करते हुए बढ़ते चले जाएंगे, आप किन्तु हिडन प्रोब्लम्स भी साथ ही साथ में तोड़ा बहु सक्षनिक गतेवधियों के मंदर, एजुकेशन के लेवल पर में बात करूँ, सपोर्टिव है ये दिन, आपके कोई भी एक्जाम बिल्कुल गाहे बगाहे खड़ा हुआ है, इंतजार में है कि अब इस दिवस के साथ में आपको आगे बढ़ना ही रहेगा, उसकी प्रिपर इन के शिकायत जरूर आपको रह सकती है, वो परेशानी थोड़ी सी रह सकती है आपके लिए, चर्चा मीन राशिकी, ये पूरा दिन, नौकरी पेशा इस तरह के उपर सबसे पहले में बात करूँ, जहां सारे ही लोग अपने कमफर्ट में हो, रविवार को उस तरह का दिन कर सकते हैं, जो उपरी अधिकारी होते है, उनकी भीतर जो एक भरोसा जागरित होता है, कई बार ऐसे दिरदिवस के भीतर जागरित होने का काम करता है, कर्म परदानक स्तियों के साथ में, आप ये भूल जाएगा के रविवार है, ये भूल जाएगा के comfort zone आज मेरे लिए required कहीं भी आवशक नहीं है आपका रेफ्रेश बटन आज कर्म ही है यह याद रख कर चलते हैं प्रबंधन में निशनात करने वाली इस्तियां बनी हुई है लोगों से एज बाकर आगे चलने वाली पोजिशन्स आपका इंतजार कर रही है उस वार बढ़ने का प्रयास आपको जरूर करना चाहिए बूमी संबंदित कोई भी निरनाय इन मांगलिक दिनों के भीतर अगर आप लेना चाहते हैं इन शुब दिनों के भीतर लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं निरनाय और आग निरनाय के भीतर अगर आप जूल रहे थे तो द्वी सुभाव ये राशी वाल और वहीं पे जीवन का जो विकास करम्द है ऐसे दिनों में बहुत जादा आगे लेकर जाने वाला होता है आपको ग्रहस्त और परिवार का सामन जस्य पुरजोर तरीके से बना हुआ है माशक्ति के महापर्व में हम अपासनाओं के साथ मैं चलते चले जाएं मेरी उस सरवोच सत्ता से आप सभी के लिए यही कामना है और साथ ही साथ मैं मा की करपा प्रतिक स्वरूप में हमारे लिए बनी रहे मेहनी कामनाओं के साथ मैं अपनी वानी को यहीं विराम देता हूँ आप सभी से फिर से मुलाकात होती चले जाएगी हरदय से आभार और कोटी शह धन्यबाद